स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gautam online study में। तो आज आपके लिए हम जानकारी लेके आ गए हैं RPFSI constable admit card आ चुका है, ठीक है। तो कैसे डाउनलोड करना है आपको, देखना कैसे है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। तो भटकना ख़त्म आपका, सब कुछ आपको बताया जाएगा किस वेबसाइट से और कैसे देखें जल्दी से आप एडमिट कार्ड। जानकारी सबको मिल जाती है पर कैसे देखना है ये जानकारी नहीं मिल पाती है, ठीक है। तो यही आज हम आपको बताने वाले हैं, तो आप लास्ट तक देखिए। अब हम स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। और लाइक ज़रूर करें अगर आपको जानकारी सही लगे तो। तो क्या करना है आपको, सबसे पहले गूगल में आप जाएंगे क्रोम में और सरकारी रिजल्ट आप जैसे ही सरकारी रिजल्ट राइट करेंगे वैसे ही आप इसमें देखेंगे, क्लिक करेंगे कि आपका ये ओपन हो जाएगा, ठीक है। सरकारी रिजल्ट की वेबसाइट, इसमें आप देख सकते हैं एडमिट कार्ड सबसे ऊपर ही शो हो रहा है आपका एडमिट कार्ड। इसमें आप अगर latest job, admit card, result इस तरह की जानकारी आपको मिलती है इस वेबसाइट में। तो हम देखेंगे, देखने क्या आए हैं admit card, RPF constable, sub inspector SI admit card, ठीक है। अब देखिए, अब हम आपको कैसे देखना है पूरी जानकारी आपको दी जाएगी एकदम से, तो बस आप लास्ट तक जुड़े रहें, ठीक है। तो देखिए, आप देख रहे हैं download admit card constable, sub inspector SI, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले हम कांस्टेबल की आपको जानकारी दे देते हैं कि कैसे देखना है। तो जैसे इसमें आप क्लिक करेंगे तो ये आपका selected group to download call letter, तो इसमें आपको ग्रुप सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो कैसे, ग्रुप ई एन एफ आर, ठीक है। तो इसमें आप जब क्लिक करेंगे तो आपका ये विंडो ओपन हो जाएगा और जिसमें आप रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देंगे अपना और डेट ऑफ बर्थ डाल देंगे और लॉगिन कर देंगे और आपको एडमिट कार्ड शो हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमने बात की कांस्टेबल की, कांस्टेबल का कैसे आपको देखना है, ठीक है। अब हम आपको बताएंगे कि एसआई सब इंस्पेक्टर का कैसे देखना है। तो सबसे पहले आप बैक जाएंगे पीछे, ठीक है, और फिर आप देखेंगे डाउनलोड एडमिट कार्ड में अलग से आपके कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर एसआई, तो हम इसमें क्लिक कर देंगे तो ये आ जाएगा आपके railway protection force and railway protection special force की विंडो ओपन हो जाएगी। अब select a group to print application, इसमें आपको ग्रुप सेलेक्ट करना पड़ेगा, group E and group F. Group F जो है आपके male candidates only group F है, ठीक है, साई के लिए। तो सबसे अगर पहले अगर हम ग्रुप ई की बात करें तो ग्रुप ई में क्लिक करेंगे तो ये आपका विंडो ओपन हो जाएगा, जिसमें आप रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे और डेट ऑफ बर्थ अपना डालेंगे और लॉगिन करेंगे तो आपको एडमिट कार्ड शो हो जाएगा, ठीक है। ग्रुप ई की बात की हमने। फिर हम बैक जाएंगे और ग्रुप एफ, जिनका ग्रुप एफ है मेल्स कैंडिडेट्स ओनली है जो आपके, तो उसमें हम क्लिक करेंगे, जैसे कि आर पी एस एफ दिया है, ठीक है।
तो अब ग्रुप एफ में देखना है आपको। तो देखिए इसमें आप ये भी देख रहे हैं शॉर्ट फॉर्म, अगर आपको इस समझ में नहीं आ रहा है तो आप इसमें देख सकते हैं, ठीक है। ये जानकारी भी आपको जानना ज़रूरी है। तो जैसे एन एफ आर दिया है ग्रुप ए, ए, ग्रुप ई में एन एफ आर दिया है ना, आप देख रहे हैं यहाँ, ये देखिए ग्रुप ई में एन एफ आर दिया। N F, N F R का फुल फॉर्म क्या होता है, नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे, ठीक है। फिर आप देख रहे हैं कि R P S F, R P S F दिया है, ठीक है। तो इस तरह से आप इसमें देख सकते हैं डिटेल्स ऑफ एब्रीविएशन में। तो अब हम क्या कर रहे थे कि ग्रुप ई का देख चुके थे, ग्रुप एफ को, ग्रुप एफ का आपको कैसे देखना है एडमिट कार्ड, तो आप ग्रुप एफ में क्लिक कर देंगे और आपकी ये विंडो ओपन हो जाएगी R P F, R P S F. इसमें आप रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देंगे और डेट ऑफ बर्थ डाल देंगे बस, और लॉगिन कर देंगे तो आपको एडमिट कार्ड शो हो जाएगा, ठीक है। तो ये थी जानकारी। ऐसी जानकारी आपको बहुत कम मिल पाती होगी, बहुत से लोगों को ये जानकारी मिल जाती है कि एडमिट कार्ड आ चुका है, मगर कैसे देखना है ये जानकारी नहीं मिल पाती है, ठीक है। इसलिए मैंने आपके लिए जानकारी लेके आया कैसे आपको देखना है, पूरी प्रोसेस फर्स्ट टू एंड तक पूरी प्रोसेस आपको बताई गई, ठीक है। तो इस तरह से आप एडमिट कार्ड देख लिए, डाउनलोड एडमिट कार्ड। तो ये थी जानकारी आपके एडमिट कार्ड डाउनलोड कैसे करना है, ठीक है। तो अगर आपको जानकारी सही लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। हर जानकारी आपको हमारे चैनल में उपलब्ध कराई जाती है, बस आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा और बेल आइकन प्रेस कर लेना पड़ेगा। और इसके पहले इससे रिलेटेड, आरपीएफ से रिलेटेड, आपके एजुकेशन से रिलेटेड क्वेश्चंस भी, एग्जाम से रिलेटेड आपके लिए चैनल में अपलोड किए गए हैं, तो आप उन्हें भी ज़रूर देखें। 500 क्वेश्चंस की सीरीज़ चैनल में अपलोड है, तो आप उसे भी ज़रूर देखें, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thank you.